सावन की दूसी सोमबारी पर सिवाले उमेश रधालू के भीड उम्री रही सुल्तान गंच के अजगेविनादा में स्रधालू अजगेविनाद सिवलिंग के दर्सन करने और जल चड़ाने को बेता आप दिखे सिवधाम हरर महादेव और बोल बम के नारों सी गूंजदा रहा आज सोमबारी पर अंतियंत सुभ संयोग बन रहे हैं दरसल सोमबार पर अमवस्या है जिसे सोमबती अमवस्या भी कहा जाता है सावन की हरियाली अमवस्या भी है आज पुनरवसून चित्र का निर्मान हो रहा है साथी हरसन वर स्वार्थ सिध्धी योग भी बन रहे हैं साथी दुद्रा भिसेग के लिए सिवास भी है जिसे अंतियंति सुभमाना जाता है आज की सुमबार पर महादेव की पूजा अर्चना करना चार गुना अधीक फल्दाई है इसको लेकर स्रधालू में उत्साह देखा गया खासकर महला स्रधालू का फियोत साहिद दिखे इसको लेकर इस मंदिर का विसेश महत्म है देश के कई राज्यों से लोग यहाँ पूजा अर्चना करने आते हैं भागलपूर में कोसी नदी ने फिर कहर बरपाना सुरू कर दिया है जिले के नुगच्यान मंदल की सुदूर गाउं कदुवा दियरा के ठाकुरजी कहचारी टोला में बीती एक सफता से कटाब जारी है कोसी नदी की धारा गाउं की और मुड़ गई है जिससे अब तक कई एकल खेतियर जमीन कट कर कोसी में सवा चुकी है वहीं दरजनो घर कोसी नदी के मुहाने पर है कटाब के बाद जलसन साधन विभाग ने खाना पूर्ती कर 20 मीटर में ही मात्र बालू से भरी बुरी लाद दिया जिससे उतनी ही दूरी में कुछ दिनों तक कटाब रुख सकता है लेकिन जलस्तर बढ़ने के बाद हालत बिगड़ जाएंगे ग्रामिनों में इसको लेकर भै का महाल है जन परतनी धियों वो अधिकारियों के सुस्त रवईये से ग्रामिना क्रोसित हैं और कटाब रोधी कारे की मांग कर रहे हैं वही जलाधिकारी का कहना है कि अभी इस्तिती हर जगह सही है। कोसी नदी किनारे कटाव रोधी कारे कराए गया है जबकि जमीनी हकीकत कुछ और ही है। अभी रबतार में कोसी नदी का जलस्तर बढ़ रहा है, आगे और बढ़ने की संभाव नाज़त आई गई है। आपको बता दे कोसी नदी के जलस्तर में बढ़ोतरी होने के बाद नवच्या के जहांगिर पूरुवैसी, रंगराम, मदरोनी, खरीक, सीकुन, लोकमानपूर, कहारपूर में कटाव तेज होता है। इस इलाके के हजणारों लोक पलायन कर चुके हैं, कोसी के जलस्तर में बढ़ोतरी के बाद लोग सहमे हुए है। पहले अगला साल में कम किया थो तो बिल्कुल लाहव का कम नहीं किया था बोरी उपर उपर दे दिया नीचे बल्ली मारा उसके बाद उसके बाद जितना किया और उससे ज्यादा कटा हुए हो गया अभी देखिए नदी का जल अस्तर बहुत नीचे है गंगा तरे के निसान से 2,5 मीटर नीचे है फोसी नदी का भी जल अस्तर काफी नीचे है उतार चरहों पानी में हो राय जैसे घट रहा था फिर आज से बढ़ना शुरू हुआ है दिस्चार्ज भी कोई बहुत ज्यादा अब आपकी सहर भागलपूर में खुल चुका है पुरे बिहार का सबसे बड़ा और प्रीमियम शलून लुक्स शलून लुक्स शलून में आपको लेडीज और जैन्ट से दोनों के लिए सर्विसे उपलब्ध हैं लेडीज के लिए हेर स्टैलिंग, पार्टी मेकप, ड्राइडल मेकप, हेर टेक्स्चर, हेर ट्रीटमेंड, फेसियल औरीचवर्स, हैंड्स और फीट, नेल केर इसी लुक्स शलून अपने इनागरल आफर्स के तहत सभी परकार की सर्विसेस पर 34 परतिसत की भारी छूट दे रही है, तो अगर आप भी लुक्स शलून के बहतरीं प्रीमियम सर्विसेस की चाहत रखते हैं, तो अभी बुकिंग कर सकते हैं, अपांटमेंट के लिए आप अटमेंट भी ले सकते हैं कूलिंग थिरेपी का सहरा लिया जाता है, जन से ठीक 6 घंटा के अंदर यदि उसको कूलिंग थिरेपी दिया जाए, तो उसका सीपी की समस्या कम होती है, और बचने के भी संभावना बढ़ती है, पहली बार बिहार जारकंड में आपके सहर के सने नवजासिसु बाल सेवा के अंदर में या मशीन उकलब्द है, कभी भी ऐसी बात हो कि बच्चा रोने में बिलंब हो गया, तो आप स्ने नवजासिसु बाल सेवा के अंदर में जरू संपर करें। में उसकी मौत हो गई, मिर्तक की पहचान तिलगपूर गाउनिवासी 40 वरसी अदली मंडल के रूप में हुई है, परजनों ने पुष्ट माटम कराने के बाद सब को लेकर सुल्तान गंज पहुँचे, जिसके बाद मुआबजे की मांग को लेकर कुछ देर के लिए एनचस को जाम कर दिया, घटना की सूचना पर विडियो मनोश कुमार मुर्मूस सीओ अमीत राज थाना धिर्ष प्रणजन दलबल के साथ मौके पर पहुँचिया और परजनों को समझा बुझा कर जाम को हटवाया, इसलिए परिबर जुआ की तरफ से पांजला क्या जो पांजला हिंदुस्तानी आवाम मौर्चा के बैनर तले एक दिवसिय धरना प्रतरसन कायोजन भागरपूर की समहारनाला इस्तित, कहचारी چौंक पर किया गया इस एक दिवसिय धर्ना प्रदर्सन में पाटी के कारकरताओं ने कई मांगों को लेकर प्रदर्सन किया। इसमें हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा सेकुलर पार्टी के जिलाध्यच असोक कुमार संजय यादर ब्लचविकांत सनोज यादर गुरुरविदास दिलीप मंडल विकास कुमार के लावे दर्जनों हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा सेकुलर के अधिकारी वाकारकरता मौजू जमीन दिया जाए और जो इसको खेती के लिए जमीन नहीं है वैसे गरीब आदमी को एक एकर जमीन जो नियमत बत है उसको एक एकर जमीन खेती के लिए दिया जाए जो व्यक्ति परचाब मिल गया है लेकिन उसको दखल नहीं दिया गया है अतिकर्मन कर लिया गिया है जमिन पर, उस अतिकर्मन को हटा करके, इसके नाम से परचाज कटा है उस परचाज धारी को जमिन पर दखल दिलाना सरकार का दाहित भैर सरकार इसको दिलाबे। जो 400 रुप्या विर्धापेंसन मिलता है उसको 1000 रुप्या विर्धापेंसन सरकार को करना चाहिए यह हमारी मुख मांगे है नालसा नई दिल्ली विहार राज विधिक सिवा प्रादिकार पटना के तत्वा धान में जिलाय विधिक सिवा प्रादिकार भागलपूर के रुपेश देव के निर्देशन में बहवार नियाले भागलपूर के 10 कोट बिल्डिंग के कॉन्फरेंस हॉल में मोटर यान अधिन विषय पर विधिक जागरुकता कारिक्रम का योजन किया गया। जिससे जल से जल सड़क हातसे में पृलित लोगों को नियाई मिल सके वहीं 90 दिनों के अंदर पुलीस को दरा रिपोर्ट कोट में जमा की जाया जिससे पृलित परिवार को उसका मौअब जाप भी मिल सके जानकारी डिले से भागलपूर की सचीब ने दिया उन्होंने कहा कि मोटर या नधिनियम में कई बदलाब किये गए हैं डाल साख दुराज सभी थानों के SHO इंसुरेंस केस के वकील केस के वकील को बताया गया है उम्मीद है जो भी नए नियम पारित हुए उन्हें जल्द से जल्द अमल किया जाएगा इसमें सारे थाने के SHO को बुलाए गया था इसमें बांसा के त्वारा एक डिरेक्शन आया था सुप्रीन कोट का ओडर आया था एक सिवील अपील नंबर 9322 अब 222 इसके अलोग में कहा गया था कि में सीटे के के समयमेंट किया गया और जो भी वक दलाओ किय गया था चाएगं शाएगा सारे की माppen नाभुनीका और है इसमे डिस पोजल से जल्द करवाने के लिए उनको गाईिदलेजन दिया गया है जो भी एक्सिडेंट होते हैं उसकी रिपोर्ट समीट करें कंसर्ण कोड को दस दिन के भीतर उनके पिरित जो भी होंगे उनको बताएंगे उनके अधिकार क्या है उसके अलाबा ड्राइवर्स जिसके द्वारा घटना कारित की गई है उनके द्वारा भी फॉर्म तीन भरा जाएगा जो की तीस दिन के भीतर चंसर्ण ठाना में जमा होगा उसके अलाबा है जो भी ओफेंडिंग वेहकेल के ड्राइवर होगे और ओनर होगे ओनर के द्वारा भी फॉर्म पांच सॉरी फॉर्म चार भरा जाएगा जो तीस दिन के भीतर चंसर्ण ठाना में जमा किया जाएगा इसके अलावा इंट्रिम एक्सिडेंट रिपोर्ट बनाया जाएगा पुलिस के द्वारा जो कंसर्ण एमेसिटी कोट है उसमें पचास दिन के भीतर जमा करेंगे विक्टिम के द्वारा भी फॉर्म भरा जाएगा जिसका फॉर्म नंबर है 6 और 6A जो कंसर्ण पुलिस थाना में भरा जाएगा दिया जाएगा और 60 दिन के भीतर वो जमा करना है उटो ये सब कारवाई करते हुए 90 दिन के भीतर जैसे कि आप जानते हैं चार्शिट सम्मीट की जाते है 90 दिन के भीतर उसी तरह इसमें डिटेल एक्सिडेंट रिपोर्ट सम्मीट की जाएगी जो फॉर्म सेवन में है 90 दिन के भीतर पुलिस वाले को जमा करना है कोट में जब ये परकिरिया समाप्त हो जाती है उसके बाद में सेटी क्लेम टिबनल के द्वारा विक्टिम के फॉर्म 6 और इंसुरेंस कमपनी के जो भी लवर होंगे या उनके द्वारे जो भी काखजात प्रसुत किया जाएगे उसके आधार पर उनके क्लेम कर्टिजन इसपादन किया जाएगा अगर कमपनी जो इंसुरेंस कमपनी है आपनी लाइबलेटी स्विक्यार करती है कि हां मैं लाइबल हो इसके लिए और वो एक एक रासी पताएगी जो क्लेमेंट के द्वारा अगर माल ली जाती है कि हां ये रासी पर हम समझहोता करने के लिए तैयार है तो पूजा अचना के बाद महाभूग परसाद का विए पूजा अचना के बाद महाभूग परसाद का विवित रन किया गया